हालेलुया, खुदावन जीशु तु महान परमेश्वर है, पिता परमेश्वर मैं तेरे नाम का धन्यवाद करता हूँ, तेरे नाम की खुदावन तारीफ करता हूँ, हालेलुया, थैंक्यो जीजिस, पिता परमेश्वर तु महान परमेश्वर है, हालेलुया, हालेलुया, ध दन्यवाद येशू, दन्यवाद येशू, हालेलूईया, हालेलूईया, सब जन अपने हाथों को उठाओ, प्रमेशूर के नाम की तारीफ करो, उसके नाम की महिमा करो, पूरे दिल से, उसके नाम का दन्यवाद करो, हालेलूईया, हालेलूईया, थैंक यू जीजस, पिता प बड़े कामों के लिए तेरी महान दया के लिए पिता, मैं तरे नाम का धन्यवाद करता हूँ पिता परमेश्वर, हालेलू या थैंक्यू जीजिस, पिता परमेश्वर, मैं तारीफ करता हूँ उस लहू के लिए, जो हमारे पापों के लिए तूने बहाया पिता परमेश्वर उस मार के लिए उस कोडों के लिए पिता परमेश्वर जो तुने हमारी चंगाई के लिए खाए पिता परमेश्वर तु मेरे लिए मारा गया, मेरे लिए गाडा गया और मेरे लिए मुर्दों में से जी उठा पिता परमेश्वर पिता परमेश्वर मैं तुझे अपनी जिंदगी में ग्रहन करता हूं पिता सब जन अपने हाथों को उठाओ और मेरे साथ एक मन होकर प्रातना करो बोलो पिता परमेश्वर मैं तेरी तारीफ करता हूं उस पावितर लहू के लिए जो हमारे पापों के लिए बहाया गया तेरी उस सलीब के लिए जो तुने मेरे लिए उठाई जो मेरी सजाथी परमेश्वर वो तुने आपने उपर ली मेरी बिमारियों के लिए तुने मार खाई ये परमेश्वर तेरे उस महान प्रेम के लिए बोलो तेरे उस महान प्रेम के लिए मैं तेरी तारीफ करता हूँ पिता परमेश्वर पिता परमेश्वर मैं तुझे अपना उदार करता ग्रहन करता हूँ तू ही मेरा परमेश्वर है तुझे छोड़ कर और कोई परमेश्वर ने पिता मैं तुझे ग्रहन करता हूँ खुदावन तेरे वचन में लिखा जो येशु मसी को ग्रहन करेगा परमेश्वर उसे अपना बेटा और अपनी बेटी बनाएगा बोलो परमेश्वर मैं येशु मसी को ग्रहन करता हूँ ग्रहन करती हूँ येशु मसी मेरे लिए मारा गया, मेरे लिए गाड़ा गया और मेरे लिए मुर्दों में से तीसरे दिन जी उठा ग्रहन करो येशु मसी को वो धर्म को बदलने के लिए नहीं आया है वो जात को बदलने के लिए नहीं आया है वो आपको बदलने के लिए आया है आया है, वो आपको चंग्याई देने के लिए आया है, आपके हालातों को बदलने के लिए आया है, येशु के नाम में, उसे गरहन करो, बो तु मेरा परमेशुर है, तु मेरा सर्व शक्तिमान परमेशुर है, हालेलुया, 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 आज परमेशुर आपकी जि प्रब्येश्वर के लिए आपका धन्यवाद करता हूं पिता प्रब्येश्वरूरु आपकी पवित्र हसुरी के लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ पिता परमेश्वर। आज सुबा से लेकर अब तक तुने मुझे समाला है पिता परमेश्वर। मैं तेरे नाम का धन्यवाद करता हूँ पिता परमेश्वर। खुदावन नए दिन के लिए, नए शुरुवाद के लिए, और नए जीमन के लिए, मैं तुम्हारा धन्यवाद करता हूं पिता परमेश्वर खुदावन तु महान परमेश्वर है तू सामर्ती परमेश्वर है तू बड़े-बड़े काम करने वाला परमेश्वर है पिता हालेलोया, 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 धन्यावद येश्यू तू पावित्तर परमेश्वर है तू राजाओं का राजा है पिता परमेश्वर तेरे जैसा और कोई नहीं पिता परमेश्वर अपने हाथों को उठा कर सभी जन उसके नाम की तारीफ करो उसका धन्यवाद करो वो महिमा के योगे परमेश्वर है उसके नाम की तारीफ करो उसके नाम को उचा उठाओ हालेलुया तारीफ करो उसके नाम की तालियों के साथ उंची आवाज में हालेलुया बोलते हुए बोलो हालेलुया हालेलुया थैंक्यू जीजस दन्यावद येश्यू दन्यावद येश्यू तू मेरा परमेश्वर है तू मेरा सर्व शक्तिमान परमेश्वर है मैं आज के दिन के लिए तेरे नाम की तारीफ करता हूँ तेरे नाम को उचा उठाता हूँ पिता परमेश्वर बोलो हाले लोई या तारिफ करो सब जन परमेशुर आपके जीमन की हर एक परिस्तिती को बदलना जानता है और वो जल्द ही बदल देगा अगर आपका पती शराब पिता है अगर आपके बच्चे नशा करते हैं तो कहिए परमेशुर से पिता तूने अपने बचन में कहा तू बच और तेरा घराना बचाया जाएगा तो पिता मैं तेरे इसी बचन से पराथना करता हूँ करती हूँ कि खुदावंद तू मेरे पती को बचा ले तू मेरे बच्चों को बचा ले पिता परमेशुर वो इन गंदी आदतों से छुटकारा पाए पिता परमेश्वर याद रखिए आपको वचन के साथ परातना करनी है क्यूंकि परमेश्वर ने अपने पावित्तर वचन में कहा है दर्ती और अकास टल जाएंगे पर मेरे वचन कभी नहीं टलेंगे जो भी आपकी गरीबी, लाचारी, बिमारी और परेशानिये आज रख दीजिए परमेश्वर के सामने और कहिए परमेश्वर तु मेरे हालातों को जानता है तु मेरा उठना बैठना सब कुछ जानता है पिता परमेश्वर और मैं ये भी जानता हूं कि जो भी मेरे हलात हैं वो मेरे ही गलतियों के कारण है पिता परमेश्वर मैं आज आप से पिता उन सारी गलतियों की माफी मागता हूं पिता परमेश्वर तू मेरे हलातों को बदल दे पिता परमेश्वर मेरे जीवन को तू ही बदल सकता है पिता प्रमेश्वर मुझे माफ कर दे पिता प्रमेश्वर अपने हाथों को उठा कर पिता प्रमेश्वर से माफी माँगिए अगर आज आप पाप में गिरे हुए हैं अगर आप नशे में गिरे हुए हैं तो कहिए परमेशर से, पिता मुझे माफ कर, मुझे छुड़ा इन गंदी आदतों से पिता परमेशर, तांकि मैं तेरे नाम को उचा उठाने वाला बन सकूं पिता परमेशर, मैं तेरे नाम को उचा उठा सकूं पिता परमेशर, मुझे पर अपना अनुग्रे कर पिता परमे मैं तुझे से जुदा होकर पिता परमेशुर कुछ नहीं कर सकता पिता परमेशुर मुझे अपना अनुग्रे दे अपनी सामर्थ से भर पिता परमेशुर ताकि मैं तेरे वचनों पर चल सकू पिता परमेशुर मैं तेरे साथ समय बतीत करने वाला बन सकूँ पिता परमेश्वर अपने मुझ को खोलते हुए बोलिए सभी जन पिता परमेश्वर मुझे माफ कर पिता परमेश्वर तुने मुझे आज तक संबाल कर रखा पिता परमेश्वर मैं तेरे नाम का धन्यवाद करता हूँ पिता प्रमेश्वर तू आज ही मेरी प्राथना को सुनेगा और उसका उत्तर देगा पिता प्रमेश्वर अपने हाथों को उठाते हुए सभी जन करो प्राथना आपके बंद रास्ते खुल जाएं प्रभु येश्व के सामर्थी नाम में आपके बंद रास्ते खुल जाएं आपके आशीश के रास्ते खुल जाएं आपके फौरन के रास्ते खुल जाएं आपके बिजनस के रास्ते खुल जाएं प्रभु येश्व के सामर्थी नाम में सेवकाई के रास्ते खुल जाए, नशे का आत्मा आपको छोड़ कर चला जाए, गंदगी का आत्मा आपकी जिन्दगी को छोड़ कर हमेशा के लिए चला जाए, प्रभु येश्यू के सामर्ती नाम में, वैबी चार का आत्मा आपको छोड़ कर चला जाए, गालियों वाला आत्मा आपको छोड़कर चला जाए प्रभु येशु के सामर्थी नाम में, गुसे का आत्मा आपकी जिन्दगी से चला जाए प्रभु येशु के नाम में, जहां जहां आपकी जिन्दगी में अंदेरा है, प्रभु येशु के नाम में, वहां वहां उज्याला हो, वैसे ही मैं आपकी जिन्दगी में बोलता हूँ, आपकी जिन्दगी को अंदगार चोड़े, आपकी जिन्दगी को शैतान चोड़े, और आपकी जिन्दगी में उज्याला हो प्रभु येश्यू के सामर्थी नाम में, आपके बिजनस में उज्याला हो, आपकी सेहत में उज तरजल्द ही देगा इस सारी प्राथना को प्रभुयिश्ट